तो यह गाईज, मुद्कम टो दिन्यू ब्लोग तो गाईज लेकर के आ गया हूँ आपको दलहट्टा देवी जी, औरूरूस गंज और आपको दिखानेवाइज़ मौनूज देवी घंज जी आपको दरशन करवाने वाला हूँ दलहट्टा तो गाईज, ब्लोग को इस्टार एंध्य मृच्ष लेंगे ko स्ट्रूंट करते हैं आपको मता का दर्सन करवाते हैं जैसे यहेश bored गुष अब घुष कि तो उसके बात जो है यह आपको इतना जादा बीडो देखने को मिलेगा मता का मंदीर देखें और अगर आप नजर दौर आएंगे तो पूजा पाट का सारा समान आपको मिल जाएगा तो चलिए ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं और यह देखें माता का मंदिर के पास हम लोग पहुंच चुके हैं तो देख सकते हैं सामने माता का दर्वार है और देखें कितना सारा भीर है और जस्ट यहां से अगर बात करूँ तो मैं मुस्किल से मान के चलिए की 200 से 300 मीटर की दूरी पे जस्ट बड़ी देवी जो है स्री बड़ी देवी आपका मारूफ गंज का वो इस्थित है तो अगर आप मारूफ गंज आते हैं बड़ी देवी का दर्शन करने के लिए तो यहां पर माता का भी दर्शन कर सकते हैं दलहटा में जो कि बहुत ही पास में है जैसा कि मैंने आपको देखाया था दोनों का गेड़ जो है बिलकुल मतलब सटा हुआ है अगल बगल में तो आप भी कि नवरात्री आपका 24 का में व्लॉग दिखा रहोंगा है जिस वक्त आप भी आकर के जल्दी से दर्शन कर लिजे च्योंकि मात्र जो है दो दिन बचा है तो माता का दर्शन आप भी आकर के कर सकते हैं यहां अनेक बात जो है आपको दोनों देवी का दर्शन हो जाएगा मारूप गंस पत्ना सिटी को आपको आपारा दो देवी का दर्शन हो जाएगा मारूप गंस पट्ना सीठी हुआ तो गयज यह ब्लॉग मैंने आपको दिखाया यहाँ पे मारूफ गंज पटना सिटी का दलहटा का आपको देवी जी का दर्सन करवाया है तो गयज आपको ब्लॉग हमारा आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जैमाता दिलिक करके जरूर बताए चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की नए वीडियो सबसे पहले आप तक मिलती रहे तो चलिए गैज मिलते हैं जल्दी ही नेक्स ब्लॉग में नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत जय माता दी और आपको करके ज़रूर बहता है कर तो dai pak did यह बाद यह बाद यह ब्लाग है यह बाद बाद है